बच्चे हो या बड़े सभी को पास्ता खाना बहत पसंद होता है तो आज मैं आपकी साथ शेयर कर रहे हूं एक दम होटल रेस्टोरेंट स्टाइल पिंक सॉस पास्ता बनाने की रेसिपी तो पिंक सॉस पास्ता बनाने के लिए सबसे पहले हम पास्ता को बालेंगे तो यहां एक बरतन में तीन कलास पानी मैंने गर्म करने रख दिया, जिसमें आधा चमबच नमक डाल दिया है, और एक चमबच हम इसमें ओयल डाल रहा है, ओयल डालने से क्या होता है कि पास्ता चिपकता नहीं है, बहुत अच्छा खिलागरा पास्ता तयार होता है, दोरही आप उबलने दे, मीडियम हाई फ्लेम पर इसमें उबालाने दे, पास्ता को उबलने में पहुँच जादा टाइम नहीं लगता है, आट से दस मिनट के अंदर ये अच्छी तरह उबल कर त्यार हो जाता है, वीच वीच में एक अदबर इस तरीके से आप इसे चला दे, ये ज पास्ता को मैं छलनी में निकाल लूगी, तो यहाँ पर ये जो पास्ता है, इसे हम पानी से अलग कर लेते हैं, छलनी में मैं इसे निकाल रही हूँ, और तुरंती अब आपको इस पास्ता के उपर ठंडा पानी डाल देना है, ताकि इसका कुकिंग प्रोसेस रुक जाए, और बहुत ही बढ़िया खिला खिला पास्ता हमारा बनके त्यार हो, तो बस अब इसे ठंडा पानी डालने के बाद आप अलग रखते हैं, और पास्ता के लिए आप आप सॉस बना कर त्यार कर लें, तो यहाँ पर ये मैंने लिए हैं टमाटर, तीन टमाटर लिए हैं, और इनमें हम इस तरीके से कट लगाएंगे और ये जो टमाटर हैं इने हम उबालेंगे और उबालने से क्या होगा कि इनकी जो स्किन है ये उपर की हड़ जाएगी और हमें जो सॉस बनाना है उसमें ये टमाटर की स्किन नहीं चाहिए तो इसलिए इस तरह कट करके आप इने मलने रख दिया था पहले ही और इसमें यह मैंने टमाटर डाल दिये हैं अब मेडियम हाई फ्लेम पर चार-पांच मिनट के लिए टमाटर को उबाल ले यह देखिए इसकिन जो हटने लगी है और यह देखिए टमाटर अच्छे से उबल चुके हैं तो बस अब आप गैस का फ कीसे उबल चुके हैं इसके नासानी से निकल जाएगी की देखिए तीनो टमाटर का छिलका हमने निकाल दिया है और अब यह जो उपर का हिस्सा है आई वाला हिससा इसे भी हम थोड़ा सा निकाल देंगे इस तरीक इसे अब ये तीनो टमाटर मैंने त्यार कर ली हैं अब आपको क्या करना है इन्हें इस तरीके से नाइफ से रफली कट कर लीजे और अब ये जो टमाटर हैं इन्हें आपको मिक्सी के जार के अंदर डाल देना है और इन्हें ग्राइंड कर लेना है तो जार का ढखकल लगा दे और इन्हें आप पीस कर त्यार कर लिए तो यहां पर यह जो टमाटर हैं इन्हें मैंने पीस कर त्यार कर लिया है तो चलिए इन्हें हम साइड में रख देते हैं और अब हम पहले वाइट सॉस बनाएंगे तो पहन में मैंने एक चमच बटर डाल दिया है बटर को हलका सा पिगलने देते हैं गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पर लो रखा है और अब मैं इसमें डालूंगी मैदा मैंने इसमें दो चमच मैदा डाल दिया है और मैदा को आपको लो फ्लेम पर रोस्ट करना है यह हम white sauce बना रहे हैं तो इसके लिए आपको मैदा को roast करना जरूरी है तो ध्यान रखें कि low flame पर ही roast करें यह देखें जैसे जैसे मैदा भुनती जाएगी इसमें से अच्छी खुश्बू आएगी और इसका color भी change हो जाएगा तो अब यहाँ पार यह जो मैदा है अच्छी तरीके से भुन के त्यार हो चुकी है मैदा में से अच्छी खुश्बू आ रही है यह भुन चुकी है तो मैं इसमें डाल रही हूँ एक glass दूद यह जो दूद है वो आपको या तो fridge का एकदम ठंडा दूद लेना है या फिर room temperature पर दूद हो इस बात का ध्यान रखें गरम दूद इसमें बिल्कुल नहीं डालना है अगर आप गरम दूद डालेंगे तो इसमें गुठलिया बन जाएंगी दूद डालते ही इसे अच्छी तरीके से mix कर लें हम इसे एकदम क्रीमी और थोड़ा ठिक टेक्शर होने तक पकाएंगे और अब यह मैंने इसमें डाल दिया है एक चमच ओरिगेनो और आधा चमच मैंने इसमें डाल दिया चिली फ्लेक्स आप इसमें आधा चमच mix हर्ब का इस्तमाल भी कर सकते हैं सारी चीजों को अच्छी तरीके से आपको mix कर लेना है मीडियम फ्लेम पर आपको इसे कोक करना है बहुत ही जल्दी यह ठिक होने लग जाएगा अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चोथाई चमच नमक एक चोथाई चोटा चमच इसमें काली मिर्ज का पाउडर भी डालें मैंने इसमें काली मिर्ज का पाउडर भी डाला है लेकिन वो जो पार्ट है वो शूट नहीं उपाया है वो इसकिप हो गया है तो आप इसमें काली मिर्ज डाल दें और अच्छी तरीके से से mix कर लें औ और पिर इसे थंड़ा करके इसमें इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ करें और यह देखे ये देखे लाइन बिल्कुल भी खराब नहीं हो रही है ऐसे ही बनी हुई है इसका मतलब ये कोख हो चुका है तो बस गैस का फ्लेम आफ करके इसे अलग रखकर आप ढगते हैं और अब हम आगे की त्यारी करते हैं तो गैस पर मैंने एक पैन रखा है और इसमें मैंने एक चम मैं इसमें डाल रही हूँ अब आपको ये जो लैसुन है इसे आधा मिनट के लिए इस तरीके से भून लेना है लैसुन का कलर आपको चेंज नहीं करना है पस हलका साई से आपको भूनना है तो लैसुन को लगबग आधा मिनट के लिए हमने इस तरीके से भून लिया है तो हलका साई इस तरीके से बटर में भून लेना है अब मैंने इसमें डाला है शेम नमर्स एक शेम नमर्स को इस तरह बड़े-बड़े पीसे में कट करके डाला है और 3 टेबल स्पून मैंने इसमें स्वीट कॉन डाले हैं और लगबग एक मिनट के लिए सारी चीजों को आपको भून लेना है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है इन सबचियों को इनका क्रंच हमें बरकरार रखना है और अब जो टमाटर हम ले पीस के त्यार कीते वो हमें इसमें डाल देने हैं अब इसे अच्छी तरीक से मिक्स करें कैस का फ्लेम मैंने यहां मीडियम रखा है अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चोथाई चमच नमक नमक यहां आपको ध्यान से डालना है क्योंकि हम पास्ता उबालते समय भी नमक डाल चुके हैं और वाइट सॉस में भी हम नमक डाल चुके हैं आदा चमच इसमें डाल रही हूँ चिली फलेक्स और इसमें जाएगा औरिगेनो, आदा चमच मैंने औरिगेनो डाल दिया है, अच्छी तरीके से इन्हें मिक्स कर लेंगे, ये दिखे हमारी जो रेड़ सॉस है, वो बहुत ही अच्छी तरीके से पक रही है, तो इस स्टेच पर आप इसमें डाल दें, दो चमच टमेटो सॉस, ये टमेटो सॉस ड दाल दें और आपका रेड़ सॉस पास्ता त्यार हो जाएगा, लेकिन यहां हम पिंक सॉस पास्ता बना रहे हैं, तो जो वाइट सॉस था, वो हमें इसमें डाल दिना है, और वाइट सॉस और रेड़ सॉस जब मिक्स होगा, तो आपका बन जाएगा पिंक सॉस, इसलिए इ यह पास्ता डाल दें और अच्छी तरीके से से मिक्स करें यह देखें बहुत ही क्रीमी बहुत ही बढ़िया हमारा एक डम होटल रेस्टरेंट स्टाइल पिंक सॉस पास्ता हो रहा है बनकर दयार जब भी आप पास्ता बनाएं तो इस बात का ध्यान रखें जो सॉस है उसकी क्वांटिटी थोड़ी जादा रखें तो आपका जो पास्ता है वो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स करने के बाद लगबग तो मिनट के लिए से आपको ऐसे ही सॉस के साथ कुप कर लेना है अब यह जो पास्ता है इसे बहुत ही क्रीमी और टेस्टी बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ चीज अगर आप चीज नहीं डालना चाते तो चीज को स्किप कर सकते हैं बटेस से यह जो पास्ता है इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा अच्छे तरह इसे मिक्स कर लें और अब यह पास्ता हो चुका है बनकर त्यार तो बस गैस का फ्लेम आफ करें और बस एक बात का ध्यान रखें कि यह जो पिंक सॉस पास्ता इसे गर्मा गरम सर्फ करें क्योंकि इसका असले मज़ा इसे गर्मा गरम खाने में ही है अब उपर से आप थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और और औरिगेन उडालें अगर आपको यह पिंक सॉस पास्ता पसंद आ